पार्टी के नेता के खेत से एक लड़की का शव मिला और उन्नाव के जिस खेत से शव बरामद हुआ वो समाजवादी सरकार में राज्य मंत्री रहे फतेह बहादुर सिंह का है और उनके बेटे रजोल सिंह पर लड़की की हत्या का आरोप है जो इस वक्त जेल में बंद है। और उसी की निशानदेही पर पुलिस ने दो महीने से लापता लड़की का शव उसके ही खेत से बरामद कर लिया। खेत से लड़की का शव मिलने से पूरे इलाके में कोहराम मच गया। घर वालों पर तो जैसे पहाड़ ही टूट पड़ा। लड़की की मौत की खबर सुनते ही घर वाले दहाड़े मारकर रोने लगे।
मेरा बच्चा नहीं मिलेगा।
इस दौरान उन्होंने पुलिस पर लापरवाही और आरोपियों से सांठगांठ समेत कई गंभीर आरोप लगाए।
सीओ साहब को भी पता था कि रजोल सिंह ने मेरी लड़की को मार के आश्रम में गाड़ दिया।
मामले की गंभीरता को देखते हुए वहां थोड़ी ही देर में पुलिस के कई बड़े अधिकारी पहुंच गए। फौरन फोरेंसिक टीम को भी बुला लिया गया। इसके बाद हत्या से जुड़े हर पहलू और हर सबूत को खंगालना शुरू किया गया।
अभी तक दो लोग प्रकाश में आए हैं और आगे जो भी तहकीकात में आएंगे उसको हम उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे।
इससे पहले इंसाफ की गुहार लगाते हुए 24 जनवरी को लड़की की मां ने SamajwadiParty के अध्यक्ष अखिलेश यादव की कार के सामने आत्मदाह की कोशिश की थी, लेकिन इसके बाद भी अखिलेश।